Hey class 9th, welcome to another exciting video from your class 9th English book. Class 9th के English book के Beehive का चैप्टर नंबर 7 Packing पढ़ रहे हैं हम। वैसे इस चैप्टर को हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये आपके टर्म 2 के एग्जाम में आने वाला पहला चैप्टर है। हमने बहुत अच्छे से फर्स्ट पार्ट को खत्म किया था। फर्स्ट पार्ट कैसा लगा था मुझे बताना जरूर कमेंट सेक्शन में। हमने वैसे फर्स्ट पार्ट में पढ़ा था कि भाई इस चैप्टर के जो तीन मेन कैरेक्टर्स हैं कौन कौन है, ये देखो बैठे हैं यहाँ पर तीन के तीनों। ये हमारा ऑथर है जिसका नाम है K.Jerome, ठीक है, और ये है हमारा हैरिस और ये है हमारा जॉर्ज। ये तीन है इस पूरे चैप्टर के तीन मेन कैरेक्टर्स हैं। हमने फर्स्ट पार्ट में क्या पढ़ा, हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ा कि ये जो हमारे ऑथर हैं जेरोम K.Jerome, इन्होंने कैसे Packing करी। So we have to start from paragraph number 9 और यहां से आगे अब हम जो कुछ भी पढ़ेंगे हम इसमें देखेंगे कि कैसे ऑथर के जो दोनों महान दोस्त हैं जॉर्ज और हैरिस, इन्होंने क्या-क्या नौटंकी करी थी जब ये चीजों को पैक कर रहे थे। ठीक है, हमने ऑथर की नौटंकी फर्स्ट पार्ट में देख ली थी, अब इन दोनों की देखो बहुत मजा आने वाला है इस चैप्टर में। ठीक है, आगे स्टार्ट करते हैं। And then it was George turn and then he trod on the butter. अब हमने देखा था लास्ट पार्ट में कि हैरिस ने क्या किया था, सबसे पहले इसने टमाटर को नीचे रख दिया, उसके ऊपर जैम रख दिया, जिसकी वजह से टमाटर फूट गया और फिर ये लोग चम्मच से टमाटर को निकाल रहे थे। तो ये तो हैरिस की करामात थी। अब जॉर्ज क्या करता है, जॉर्ज को भी तो कुछ करना था। He trod on the butter, इसने क्या किया, इसने बटर के ऊपर पैर रख दिया। ठीक है, अभी आप देखो आपको एक फिगर दिख रहा होगा, हियर्स the figure. आप देख पा रहे हो कि कैसे जॉर्ज ने बटर के ऊपर पैर रख दिया और बटर उसके पैर पे चिपक गया है। ठीक है, तो ये काम किया किसने, हमारे जॉर्ज ने। ट्रॉड ऑन, ट्रॉड ऑन का मतलब होता है कुचल देता है या किसी के ऊपर चढ़ जाना, जैसे ये जॉर्ज बटर के ऊपर चढ़ गया था। ठीक है, I didn't say anything, author को ये सब देख के मजा आ रहा था, लेकिन ऑथर ने कुछ कहा नहीं। But I came over, author उठा वहां से जहां बैठा था और थोड़ा पास आया ताकि इन दोनों की नौटंकी अच्छे से देख सके। And sat on the edge of the table, author थोड़ा पास आया और टेबल के किनारे बैठ गया और उन्हें देखने लगा। अब देखो क्या क्या होता है। It irritated them more than anything I could have said. अब ऑथर कहता है कि मैं शांत बैठा था और कुछ बोल नहीं रहा था, इस बात से ये लोग ज्यादा परेशान थे। Anything I could have said, अगर मैं कुछ कहता इन्हें, इससे ज्यादा परेशान तो ये लोग अब हैं जब मैं कुछ नहीं कह रहा हूं, शांत बैठा हूं। I felt that, मैंने इस बात को महसूस किया। ये किसने कहा, ये ऑथर ने कहा। ठीक है, it made them nervous and excited. आगे वो बताते हैं कि भाई मैं कुछ बोल नहीं रहा था, इस वजह से मेरे दोस्त जॉर्ज और हैरिस काफी नर्वस थे और कहीं-कहीं एक्साइटेड भी थे। नर्वस और एक्साइटेड क्यों थे? क्योंकि वो सोच रहे थे कि भाई ये चुपचाप क्यों बैठा है, ये कुछ बोल क्यों नहीं रहा है। और अब देखो उनकी कलाकारी देखो, जॉर्ज हैरिस ने किया क्या, दे स्टेप्ड ऑन थिंग्स, वो चीजों पर पैर रख दे रहे थे, and put things behind them, और चीजों को उठाकर अपने पीछे रख दे रहे थे। और फिर जब उन्हें वो चीज चाहिए होती थी When they wanted them they couldn't find, उन्हें वो मिलती नहीं थी क्योंकि भाई वो चीजों को इधर उधर रख दे रहे थे। And they packed the pies at the bottom. अब देखो उन्होंने क्या किया, उन्होंने पाइज यानी समोसों को उठाकर सबसे नीचे रख दिया बैग में, और हैवी चीजें जो भारी चीजें थी उसको समोसों के ऊपर रख दिया। समोसा गया फूट, द पाइज आर स्मैश्ड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये लोग और क्या करते हैं। Paragraph number 10, they upset salt over everything. इन्होंने क्या किया, इन्होंने नमक छिड़क दिया, मतलब नमक का डिब्बा खोल दिया जिससे नमक इधर उधर फैल गया। And as for the butter, और जहां तक उस बटर की बात थी जो बटर हैरिस ने अपने पैरों से कुचल दिया था, उस बटर का इन्होंने क्या किया, I never saw two men do more with 1 and 2 pence worth of butter in my whole life. ये क्या कह रहा है, ऑथर कह रहा है कि भाई मैंने आज तक नहीं देखा कि दो आदमियों ने मिलकर इस एक या दो पेंस की आने वाला जो बटर था, पेंस क्या होता है, pence is a British currency, ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि 100 पेंस मिलाकर हमारा एक पाउंड बनता है। तो ऑथर कह रहा है कि भाई आज तक मैंने नहीं देखा कि दो आदमियों ने मिलकर ये इतनी सस्ती चीज एक या दो पेंस के आने वाले बटर के साथ इन लोगों ने इतना कुछ कर दिया जो आज तक मैंने देखा ही नहीं था। इन्होंने क्या किया उस बटर के साथ, after George had got it off a slipper, हमने सबसे पहले देखा था कि जॉर्ज ने, अ, उस पर पैर रख दिया था जिसकी वजह से बटर जॉर्ज के स्लीपर में चिपक गया था। ठीक है, तो जॉर्ज ने अपने स्लीपर से बटर निकाला। अब उसके बाद क्या किया, they try to put it in the kettle. उसके बाद इन्होंने सोचा कि भाई इस बटर को उठाकर केतली में रख दें। इट वुडंट गो, केतली में तो वो बटर गया नहीं। And what was in wouldn't come out, और जितना बटर उस केतली के अंदर जा सका वो लोग उसे निकाल भी नहीं पा रहे थे, वो निकल ही नहीं रहा था। They did scrap it out at last, और आखिरकार इन्हें क्या करना पड़ा, जितना बटर केतली के बाहर निकला था जो अंदर नहीं गया था उसको इन्हें खुरचना पड़ा, और खुरेच के जितना बटर मिल सका उसको इन्होंने निकाल लिया। And put it down on a chair, और उठाकर कुर्सी पर रख दिया। और हैरिस ने देखा नहीं, वो जाकर कुर्सी पर बैठ गया। And it stuck to him, ये बटर उसके पिछवाड़े पर जाकर चिपक गया। And they went looking for it all over the room, फिर ये दोनों मिलकर उस बटर को ढूंढ रहे हैं, कहां गया बटर, कहां गया बटर, कहां गया बटर। ठीक है, अब आगे देखो, अब आगे देखो, अभी आगे होता क्या है, बहुत मजेदार स्टोरी है। सो पैराग्राफ नंबर 11 यानी आगे पढ़ते हैं। I will take my oath, I put it down on that chair, said George staring at the empty seat. अब जॉर्ज ना खाली कुर्सी की तरफ घूरते हुए कहता है यार कि मैं अपनी कसम खाता हूं, मैंने बटर इसी चेयर, इसी कुर्सी पर रखा था, पता नहीं कहां चला गया। I saw you do it myself. Harris भी कहता है कि हाँ हाँ यार मैंने भी देखा था कि तुमने बटर को उस कुर्सी पर कुछ मिनट पहले रखा था, पता नहीं कहां चला गया वो बटर, मिल ही नहीं रहा। Then they started round the room again, फिर वो रूम में घूम घूम के उस बटर को देखने लगे। And then they met again, butter तो उन्हें मिला नहीं, लेकिन ये लोग वापस मिल गए एक दूसरे से सेंटर ऑफ द रूम, यानी रूम के बीचों बीच में। And stared at one another, और एक दूसरे को देख के घूरने लगे। इन्हें समझ में ही नहीं आ रहा था बटर कहां चला गया। Most extraordinary thing I have ever heard of, said George. जब जॉर्ज को बटर इतना ढूंढने के बाद नहीं मिलता तो वो कहता है यार अजीब चीज है, मैंने आज तक ऐसी चीजों के बारे में नहीं सुना, ये अपने आप ही गायब हो गई। सो मिस्टीरियस। हैरिस भी कहता है हाँ यार बहुत रहस्यमयी चीज है, पता नहीं कहां चली गई, मिल ही नहीं रहा। Then George got round at the back of Harris and saw it, और फिर जॉर्ज जो है ना वो थोड़ा सा पीछे जाता है, हैरिस के पीठ पर देखता है तो देखता है कि बटर उसके पीछे चिपकी हुई है। Why here it is all the time, he explained indignantly, sorry exclaimed, वो चिल्लाया। अब जैसे ही जॉर्ज पीछे देखता है कि हैरिस के पीछे वो बटर चिपकी हुई है तो वो कहता है कि वाई, क्यों, here it is all the time, ये बटर यहां क्या कर रहा है। वो तेज से चिल्लाता है। इंडिजेनेंटली का मतलब होता है गुस्से में चिल्लाता है, ये बटर यहां क्या कर रहा है। वेयर क्राइड हैरिस, हैरिस कहता है कहां। स्पिनिंग राउंड, हैरिस भी थोड़ा पीछे घूमता है और पूछता है कि कहां है बटर, कहां है butter. Stand still, can't you, roared George, flying after him. George उसके पीछे तेजी से जाता है और कहता है कि तुम सीधे खड़े रहो, मैं निकालता हूं बटर को। And then they got it off and packed it in the tea pot. और फिर आखिरकार हैरिस के पीछे से वो बटर निकाला गया और फिर आखिरी में टी पॉट यानी चाय के बर्तन में इस बटर को रख दिया गया। अब देखो आगे क्या होता है।
लर्नर्स, आप सभी ने कभी ना कभी लैपटॉप या फोन में गेम तो खेला ही होगा, लेकिन क्या आपने कभी कॉम्पिटिटिव गेम फील्ड बैटल देखा है? ये एक ऐसा बैटल फील्ड होता है जहां पर हजारों लर्नर्स आपके साथ कंपीट कर रहे होंगे एक करोड़ स्कॉलरशिप के लिए और मेरिट सर्टिफिकेट के लिए। भाई ये सब पॉसिबल है, ये सब पॉसिबल है अनअकैडमी के Combat में। अनअकैडमी Combat है क्या भाई? यहां पर ना अनअकैडमी Combat में आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर्स क्वेश्चन फ्रेम करके देते हैं हिंदी English दोनों लैंग्वेजेस में। भाई आपका जो लाइव लीडर बोर्ड होता है वो जनरेट होता रहता है, हर क्वेश्चन के बाद आपका लीडर बोर्ड जनरेट होगा जिससे आपको पता चलेगा कि आप कौन से नंबर पर हो अभी। इसके अलावा पर्सनलाइज स्कोर रेटिंग से आप अपने परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर सकते हो, इवैल्यूएट कर सकते हो। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कि भाई आपके पास चांस है जो टॉप परफॉर्मर्स होंगे वो मेरिट सर्टिफिकेट जीत सकते हैं और एक करोड़ तक का स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। बेसिकली अनअकैडमी Combat है क्या? ये एक तरीके का फ्री लाइव टेस्ट है जहां पर क्लास सिक्स टू क्लास ट्वेल्व के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हर संडे अनअकैडमी के ऐप या वेबसाइट से आप इस टेस्ट को दे सकते हो। वैसे इस टेस्ट में थर्टी क्वेश्चंस होंगे, पैंतालीस से साठ मिनट का आपका टाइम होगा। हर संडे क्लास सिक्स टू एट वालों के बच्चों के लिए बारह बजे, हर संडे बारह बजे दोपहर को, क्लास नाइन्थ एंड टेंथ वालों के लिए ग्यारह बजे एंड इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ वालों के लिए एक बजे ये लाइव टेस्ट कंडक्ट होगा।
क्या आपको पता है कि अनअकैडमी इस साल का सबसे बड़ा टेस्ट लॉन्च करने वाली है? हाँ, क्लास सेवन टू टेंथ के बच्चों के लिए और आईआईटी जेईई की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन बच्चों के लिए अनअकैडमी Prodigy नाम का ये फ्री मॉक टेस्ट तेईस जनवरी, उनतीस जनवरी, छह फरवरी और तेरह फरवरी को एक एक घंटे का ये टेस्ट लिया जाएगा। अगर आप इस टेस्ट में पार्टिसिपेट भी करते हो ना तो आप बहुत सारे रिवॉर्ड्स जीत सकते हो। जैसे आप अगर उनतीस जनवरी और तेरह फरवरी को होने वाले मॉक टेस्ट में अगर आप टॉप स्कोर करते हो तो आपको एजुकेशन फॉर लाइफ, यानी आप अपना ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन फ्री में कर सकते हो, मतलब आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगा। अगर आप ट्वेंटी थर्ड जनवरी और छह फरवरी को अगर आप टेस्ट देते हो, टॉप स्कोर करते हो, तो आप अपना मैकबुक, आईपैड और आईफोन जैसे रिवॉर्ड्स भी जीत सकते हो। आपको टेस्ट देने के बाद ना पूरा डिटेल्ड वीडियो एनालिसिस, आपका स्कोर कार्ड सब दिखा दिया जाएगा ताकि आप देख सको कि आपने कहाँ गलतियां करी हैं। वैसे आप इस Prodigy टेस्ट के लिए पंद्रह जनवरी से ही प्रैक्टिस कर सकते हो। तीस मिनट का प्रैक्टिस टेस्ट आपके अनअकैडमी एप्लीकेशन पर अवेलेबल हो जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, फटाफट जाओ और चेक करो। पैराग्राफ नंबर ट्वेल्व, और इस पैराग्राफ में एंट्री होती है एक नए कैरेक्टर की जिसका नाम है मॉन्टमोरेंसी। मॉन्टमोरेंसी बहुत अजीब नाम है ना? हाँ, क्योंकि कुत्ते का नाम है। इन तीनों के कुत्ते का नाम था मॉन्टमोरेंसी। मॉन्टमोरेंसी गजब हरामी कुत्ता है भाई। आप देखो इस चैप्टर में पढ़ के मजा आने वाला है इसने क्या क्या किया। तो ऑथर कहता है कि Montmorency was in it all. Montmorency भी आ गया जहां पर Packing चल रही थी। जॉर्ज और हैरिस तो पहले से ही बहुत कुछ कर रहे थे, अब ये भी आ गया। ये क्या करता है देखो, Montmorency's ambition in life is to get in the way and be sworn at. Author कहता है कि मेरे कुत्ते मॉन्टमोरेंसी के जीवन का केवल यही एकमात्र लक्ष्य, मतलब जो कुत्ता है इनका मॉन्टमोरेंसी, ये कहते हैं कि इस कुत्ते का जीवन में केवल एक ही लक्ष्य है। क्या लक्ष्य है कि ये लोगों के बीच में आना चाहता है, मतलब लोगों के काम के बीच में आना चाहता है, लोगों को डिस्टर्ब करता है, और फिर जब तक लोग इसे डांट ना दे तो इसे लगता है कि इसके जीवन का एम्बिशन अभी पूरा नहीं हुआ है, इसके जीवन का लक्ष्य अभी पूरा नहीं हुआ है। तो मॉन्टमोरेंसी इतना इतना ज्यादा हरामी कुत्ता था ना, जब तक उसे लोग डांट नहीं देते थे उसे लगता था कि जीना व्यर्थ है मेरा। If he can squirm in anywhere where he particularly is not wanted and be a perfect nuisance and make people mad. Author कहता है कि भाई if he can squirm in anywhere, अगर ये कुत्ता किसी ऐसी जगह पर आ जाए जहां पर इसे नहीं होना चाहिए, where the particularly is not wanted. Squirm in का मतलब होता है घूम फिर कर किसी एक जगह पर आ जाना, ठीक है। तो ऑथर कहता है कि अगर ये कुत्ता किसी ऐसी जगह पहुंच जाता है जहां पर इसे नहीं होना चाहिए और ये कुत्ता ना वहां पर बहुत डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है, बहुत न्यूसेंस क्रिएट करता है, एंड मेक पीपल मैड, और लोगों को गुस्से से पागल कर देता है, and have, and have what, and Have things thrown hit, uh, thrown at his head then he feels his day has not been wasted. मतलब जब तक लोग चीजें उठाकर इसके सर पर ना फेंकने लगे, इसे मारने ना लगे, तब तक इसे नहीं लगता है कि मेरा दिन सही गुजरा है। ठीक है, जब जब लोग इस पे गुस्सा करते हैं, जब लोग इसे चीजें उठाकर मारते हैं, तब इसे लगता है कि इसका दिन आज सार्थक गुजरा है, इसका दिन आज वेस्ट नहीं हुआ है। To get somebody to stumble over him and curse him steadily for an hour is his highest aim and object. अब ऑथर कहते हैं कि भाई ये कुत्ता लोगों के बीच में आ जाता था, लोग काम करते रहते थे, उनके बीच में आ जाता था, जिससे लोग क्या होते थे, परेशान होते थे, लोग टकरा कर गिर जाया करते थे। स्टम्बल ओवर का मतलब होता है लड़खड़ाना। तो ऑथर कहता है कि जब तक ये कुत्ता किसी रास्ते में ना आ जाए, किसी इंसान के रास्ते में ना आ जाए, और जब तक वो इंसान इससे टकरा कर गिर ना जाए, और वो इंसान जब तक इसे घंटों चिल्ला ना लेना, तब तक इसे सुकून नहीं मिलता। Is his highest aim and object. इसका एकमात्र लक्ष्य यही रहता था कि लोग इस पर चिल्लाएं। And when he has succeeded in accomplishing this, और जब ये ऐसा कर लेता था ना, हिज कंसाइट, इसका जो आ, खुद के ऊपर प्राउड था, इसे ये खुद पर घमंड करता था इस बात पर, तो जब तक लोग इस पर चिल्ला नहीं लेते थे ना, इसका इसका जो प्राइड था, इसका जो घमंड था खुद पे ना, वो डबल हो जाता है। मतलब ऐसा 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 ये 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 कुत्ता हमेशा चाहता था लोग इस पर चिल्लाएं, और जब इस पर लोग चिल्ला देते थे ये खुश हो जाता था, इसको लगता था कि इसके जीवन का लक्ष्य पूरा हो गया। ठीक है, He came and sat down on things just when they were wanted to be packed. अब मॉन्टमोरेंसी जहां Packing हो रही होती है वहां पर आता है और उन चीजों पर बैठ जाता है जिन चीजों को जॉर्ज और हैरिस पैक कर रहे थे। And he laboured under the fixed belief. और ये कुत्ता ये बात मान चुका था, मतलब ये बात ये कुत्ता मानकर चल रहा था कि जब हैरिस और George reached out their hand for anything, it was his cold damp nose that they wanted. अब इस कुत्ते को लगता था कि जब जॉर्ज और हैरिस अपना हाथ बढ़ा बढ़ा कर चीजों को उठा रहे थे, बैग में भर रहे थे ना, तो जैसे ही हाथ बढ़ाते थे हैरिस और जॉर्ज ना, इस कुत्ते को लगता था कि इन्हें क्या चाहिए, इन्हें मेरा नाक चाहिए। मतलब उस कुत्ते का जो ठंडा और गीला नाक था ना, वो आगे कर देता था ताकि जॉर्ज और हैरिस उसे पा सकें। मतलब जॉर्ज और हैरिस अपना हाथ बढ़ा रहे थे ताकि वो चीजों को उठा पाए। उस कुत्ते को क्या लग रहा था, उस कुत्ते को लग रहा था कि शायद जॉर्ज और हैरिस को मेरा नाक चाहिए, इसलिए कुत्ता क्या करता था, वो अपना नाक उनकी तरफ बढ़ा देता था। और जितनी बार जॉर्ज और हैरिस अपना हाथ उठाते थे चीजों को उठाने के लिए ना, उनका हाथ कुत्ते के नाक में चला जाता था। He put his leg into the jam. अब देखो और क्या क्या करता है ये हरामी कुत्ता। इसने अपना पैर उठाकर जैम के डिब्बे में डाल दिया। And he worried the teaspoons, इसने सारे चम्मचों को बिखेर दिया, सब इधर उधर कर दिया। And he pretended that lemons were rats and got into the hamper and killed those rats. क्या है कि भाई हैम्पर मतलब जो टोकरी रहती है, जो सब्जी उब्जी रखने वाला टोकरी है ना, उसमें नींबू रखा हुआ था। तो जैसे ये कुत्ता नींबू को देखता है ना, तो ये ऐसे रिएक्ट करता है, ऐसे प्रिटेंड करता है, ऐसे दिखाता है जैसे वो नींबू ना बल्कि कुछ चूहे हों, ठीक है। और वो चूहे समझकर क्या करता है, पैर मारने लगता है उस हैम्पर में। हैम्पर के अंदर पैर रख के, वो जो टोकरी थी सब्जी रखने वाला जो टोकरी था, उस टोकरी के अंदर पैर रखकर उन नींबुओं को फोड़ने की कोशिश करता है। And killed, and killed three of them before Harris could land him with the frying pan. और वो कुत्ता अपने दोनों पैर डालकर उन नींबुओं को, ऐसा वो नींबू जैसा लग रहा था चूहे हैं, उन नींबू को चूहा समझकर वो क्या कर रहा था, ऐसे अपने पैरों से फोड़ रहा था और तीन नींबू फोड़ चुका था। तब हैरिस आता है बीच में और फ्राइंग पैन उठाता है और ले कुत्ते को मारता है फटाक से, ठीक है। अब देखो आगे क्या होता है 14 पैराग्राफ में। Harris said I encouraged him. Harris इन सारी चीजों से, कुत्ते की हरकत से परेशान हो जाता है और हैरिस कहता है कि जेरोम, तुमने इस कुत्ते को भड़का दिया है, ये हमें Packing नहीं करने दे रहा है। ऑथर बेचारा हमारा जेरोम कहता है आई डिडंट एनकरेज हिम, मैंने इस कुत्ते को नहीं भड़काया। A dog like that doesn't want any encouragement. Author कहता है इस तरीके के कुत्ते को भड़काने की जरूरत क्या है, इट्स द नेचुरल, ये कुत्ता जन्म से ही ऐसा है, ओरिजिनल सिन। सचमुच ये कुत्ता बहुत ज्यादा परेशान करने वाला है, बहुत हरामी किस्म का कुत्ता है, that is born in him. ये हरामी पंथी इसके साथ पैदा हुई है, मतलब ये पैदा ही ऐसे हुआ था और makes him do things like that. और यही हरामीपंथी जो इसके खून में है, यही ये सारी फालतू चीजें इससे करवाती है। तो भैया ऑथर के ऊपर इल्जाम लगता है कि तुमने इस कुत्ते को भड़काया है, ये हमें Packing नहीं करने दे रहा। ऑथर सफाई देता है कि नहीं नहीं, मैंने नहीं भड़काया इसके, इस कुत्ते को भड़काने की जरूरत क्या है, ये पैदा ही हरामी हुआ है और इसी हरामी पंथी की वजह से ये ऐसे फालतू चीजें करता है, लोगों के बीच में आता है, ठीक है। The packing was done at 12:50। अब आखिरकार बारह बज के पचास मिनट यानी लगभग आधी रात से भी ज्यादा हो गया था, तब जाकर इनकी Packing खत्म होती है जॉर्ज एंड हैरिस की। Harris sat on the big hamper. Harris बेचारा क्या करता है, अब भाई आखिरकार इसने जब सारी Packing कर ली, हैम्पर में सारी चीजें रख दी, जो टोकरी थी, जो सब्जी उब्जी और खाना कैरी करने वाली जो टोकरी होती है उसको हम हैम्पर कहते हैं। तो उस टोकरी में जब तक इसने सारी Packing नहीं कर ली, तब हैरिस Packing करने के बाद क्या कहता है, बैठ जाता है उस हैम्पर पर और कहता है कि he hoped nothing would be found broken. Harris कहता है कि भाई मैंने सारी चीजें तो पैक कर दी है, अब आशा करता हूं कि कोई चीज इसके अंदर जाकर टूटे ना। George said that if anything was broken it was broken, which reflection seemed to comfort him. अब जॉर्ज जैसे ही हैरिस से सुनता है कि कोई चीज इसके अंदर टूटे ना, जॉर्ज कहता है कि अगर कोई चीज टूटती है तो टूट जाए। और ये कहते हुए ना जॉर्ज काफी कंफर्ट दिखाता है, ऐसे कहता है अरे टूटने दो यार, बिल्कुल इसी तरह जैसे मैं बोल रहा हूं ना, बिल्कुल ऐसे ही जॉर्ज कहता है टूटती है कोई चीज तो टूट जाए। If anything was broken it was broken. अब ये जब जॉर्ज ऐसा कह रहा था ना तो वो बहुत रिलैक्स्ड मूड में कह रहा था, वो ऐसे कह रहा था अरे टूटने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। He also said he was ready for bed. George आगे कहता है कि अब मुझे नींद आ रही है, we were all ready for bed. अब ऑथर कहता है कि हम सभी को नींद आ रही थी, हम तीनों को नींद आ रही थी। Harris was to sleep with us. आज हैरिस को हम दोनों के साथ सोना था, मतलब आज हम तीनों एक साथ ही सोते। And we went upstairs, और अब हम तीनों सोने के लिए ऊपर जा चुके थे, मतलब ऊपर चले गए, सीढ़ियों से ऊपर चले गए ये लोग सोने के लिए। अब देखो आगे क्या होता है फिर।